दोस्तों, सबसे पहले देखिए इस मन लुभावन सब्ज़ी को। कैसी लग रही है? टेस्टी लग रही है ना? हेलो दोस्तों तो आप सभी कैसे हैं? तो आज दोस्तों मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसी रेसिपी जो शायद भी आपने पहले कभी देखी होगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू कर लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने इस्तेमाल किया है ठंडियों में मिलने वाली सबकी फेवरेट फूल गोभी का। तो इसके फूल को छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ लेना है। इसे तोड़ते हुए ध्यान रखें कि इसमें कीड़े वगैरह ना हो, अगर हो तो उसे तुरंत निकाल दीजिए। अब इसी के साथ लेंगे हम आलू। मैंने इस्तेमाल किए हैं यहाँ पर तीन छोटे आलू। ज़्यादा आलू का इस्तेमाल ना करें, नहीं तो सब्ज़ी काफ़ी मीठी हो जाती है। इन्हें धुल करके अच्छे से हम अलग अलग रख लेंगे। अब यहाँ पर हम लेंगे झींगा मछली। झींगा मछली दूसरे मछलियों से बिल्कुल ही अलग स्वाद रखती है तो इसे मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब हम गर्म करेंगे कढ़ाई में सरसों का तेल। जब सरसों का तेल बहुत ही अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें सारी की सारी झींगा मछली डाल देंगे। डालते ही ये मछली लाल होना चालू हो जाती है। अब इसे हमें लगातार चलाते हुए भूनना है। इसमें हम डालेंगे नमक और डालेंगे हम हल्दी। इसे हाई फ्लेम पर भूनना है तब तक जब तक कि मछली का पानी बिल्कुल सूख नहीं जाता और मछली अपना तेल छोड़ नहीं देती। तो लगभग 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि मछली सूखनी चालू हो गई है और ये बस हो गई है। तो इसे हम निकाल कर रख देते हैं और हम बढ़ते हैं अपनी सब्ज़ी की तरफ़। तो यहाँ पर मैंने लिया है सब्ज़ी में डालने के लिए मसाला, अदरक, लहसुन, जीरा और मिर्ची। थोड़ा सा डालेंगे काली सरसों, जिससे कि मछली का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। सिलबट्टे में पिसा हुआ मसाला और चूल्हे में पका हुआ खाना, इसका स्वाद तो अलग ही होता है। तो ये हो चुका है, अब हम बढ़ते हैं इसे पकाने की तरफ़। तो मैंने एक कढ़ाई में डाल दिया है सरसों का तेल और सरसों का तेल जब तक गर्म हो रहा है तब तक हम काट लेते हैं कुछ प्याज। तो प्याज को मैं यहाँ पर लंबे लंबे स्लाइसेस में काट रही हूँ। तो तेल हो चुका है गर्म, अब इसी में हम डाल देंगे कटे हुए आलू। कटे हुए आलूओं को थोड़ा सा फ्राई करना है, जिससे कि मछली की सब्ज़ी में ये और भी ज़्यादा अपना टेस्ट निकाल देंगे। तो थोड़ी देर भूनने के बाद आप देखो, इनका कलर थोड़ा सा लाल हो गया है ना, बस इतना काफ़ी है। अब इन्हें हम एक दूसरे थाली में निकाल करके रख देते हैं। अब ये जो तेल बचा हुआ है ना, इसमें हम डाल देंगे गोभी के फूलों को। इन्हें भी थोड़ा सा ब्राउन होने तक भूनना है। तो इसे लगभग पकने में चार से पाँच मिनट का टाइम लग जाता है। तो बस ये हो चुके हैं, अब इन्हें भी हम अलग से थाली में निकाल कर रख लेते हैं। दोस्तों, मेरे चैनल पे और भी बहुत ढेर सारी रेसिपीज़ हैं जो आपको बहुत ही अच्छी लगेंगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और एक बार मेरे चैनल को विज़िट ज़रूर करिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसी में हम डालेंगे थोड़ा सा तेल। इस बार हम तेल डाल रहे हैं मसाला बनाने के लिए। तो तेल में सबसे पहले डालेंगे पचफोरन। ताज़े पचफोरन का स्वाद तो कुछ अलग ही होता है। अब इसमें हम डालेंगे कटे हुए प्याज। कटे हुए प्याज को दो से तीन मिनट तक भूनना है। ज़्यादा नहीं भूनना, बस इतना कि ये अच्छे से गुलाबी हो जाएँ।
तो ये हो चुके हैं। अब इसमें हम डाल देंगे पिसा हुआ मसाला। इसे एक बार चला लेंगे अच्छे से और फिर डालेंगे हम इसमें मसाले का पानी। मसाले का पानी इसमें ज़रूर डालें ताकि मसाला जल ना जाए। अगर आप इसमें पानी डाल देते हैं तो मसाला बहुत ही जल्दी पानी छोड़ देता है। तो मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है थोड़ा सा ज़्यादा पानी ताकि ये अच्छे से पक जाए। अब हम इसमें डालेंगे चुटकी भर हल्दी और डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। इस बात का ध्यान रखें कि मछली में भी हमने नमक डाला था, तो इसी हिसाब से नमक को डालना है। ज़्यादा नमक डालने से सब्ज़ी अच्छी नहीं लगेगी। तो इसे एक बार चला लेते हैं और आप देख सकते हैं कि सारी की सारी चीज़ें तो बिल्कुल तैयार हैं, मछली भी और सब्जियां भी। इसे हमें तब तक भूनना है जब तक कि मसाला अपना तेल ना छोड़ दे। पाँच मिनट का समय हो चुका है, मसाले ने बिल्कुल तेल छोड़ दिया है। अब इसमें हम डालेंगे सारी की सारी सब्जियां। अब हमें पानी नहीं डालना, बल्कि इसे इसी में भूनना है। अपने ही रस में जब सब्जी पकती है तो उसका स्वाद कुछ अलग ही होता है। तो जब तक सब्जी पक रही है, मैं यहाँ पर काट लेती हूँ टमाटर। हल्की आंच पर सब्जी को भूनते भूनते पाँच मिनट का टाइम हो चुका है और सब्जी और मसाला दोनों एक दूसरे में रच बस गए हैं। इसी स्टेज पर ऐड करेंगे हम टमाटर। टमाटर आप तब तक ऐड ना करें जब तक आलू अच्छे से पक ना जाएं, वरना आलूओं को पकने में और ज़्यादा समय लग जाता है। तो लगभग सात से आठ मिनट के बाद सब्जियों ने भी अपना तेल छोड़ दिया है। अब ये सही समय है जब हम डालेंगे मछलियाँ। इसी वक्त ऐड करेंगे थोड़े से हरे मटर, जिससे कि इसकी रंगत और बेहतर हो जाएगी और ठंडियों में तो मटर बहुत अच्छे ही लगते हैं, इसलिए हर सब्जी में डाल देनी चाहिए। मछलियाँ भी डाल दी हैं और इसे हम एक बार चला लेंगे और चलाने के बाद तुरंत डाल देंगे पानी। इसे पकाने वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है। अब इसे हम ढक देंगे और बस दो से तीन मिनट तक इसे पका लेंगे। ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मछली पहले ही पक गई है और सब्जी भी बिल्कुल पक गई है। तो ये तैयार हो चुकी है।
तो दोस्तों, आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएँ और अगर अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। एक सब्सक्राइब करने से आपको मेरी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। Thank you for watching and bye bye.